Hello friends, so friends we are back with economics. हमारा कुछ दिन का ब्रेक हो गया था इकोनॉमिक्स के बीच में, अब हम लोग वापस हैं इकोनॉमिक्स में। अब कोशिश करेंगे कि इसको फटाफट से रैप अप किया जाए इकोनॉमिक्स को, ठीक है जी। अब इस आ, कोशिश रहेगी कि रेगुलर रहें और इसको रैप अप करें। चलो, अब इकोनॉमिक्स में हम लोग टॉपिक कौन सा कर रहे थे? हम लोग कर रहे थे बात मार्केट फेलियर्स की। अब थोड़ा सा इसके ऊपर रिकैप कर लेते हैं कि हमने लास्ट लेक्चर में क्या किया था मार्केट फेलियर के ऊपर, उसके ऊपर थोड़ा सा हल्का सा रिकैप करते हैं हम लोग। हम लोगों ने कहा था कि मार्केट फेलियर कब होता है? जब हमारी जो डिमांड है और जो सप्लाई है वो एक दूसरे के साथ ऑटोमेटिकली एडजस्ट नहीं करती, ठीक है जी। Demand is not equal to supply, right. तो हमने कहा था कि जब डिमांड और सप्लाई अपने आप एक दूसरे के साथ एडजस्ट नहीं करती तो उस सिचुएशन में जाकर क्या होता है, मार्केट फेलियर होता है। इसका मतलब क्या होगा कि या तो डिमांड सप्लाई से ज्यादा होगी, ठीक है, या डिमांड सप्लाई से कम होगी। अब मैं डिमांड कर रहा हूं कि मुझे पांच हज़ार यूनिट चाहिए, सप्लाई सिर्फ दो हज़ार यूनिट्स की है मार्केट में, तो क्या होगा, मार्केट फेलियर ही होगा ना कहीं ना कहीं। मार्केट बैलेंस तो हो नहीं रही है, डिमांड के हिसाब से सप्लाई नहीं है, सप्लाई के हिसाब से डिमांड नहीं है, ठीक है। फिर हमने कहा कि इसके कारण क्या है मार्केट फेलियर होने के। हमने कहा मेजरली चार कारण है जो हम लोगों ने कहा था। अगर देखना चाहो तो इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल से हम लोग देख सकते हैं। वो कहता है why do markets fail, कि मार्केट्स हमारी जो है वो फेल क्यों होती हैं, ठीक है। उसमें है मार्केट पावर के कारण, externalities, public goods and incomplete information. हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में बात की थी मार्केट पावर के बारे में। हमने क्या कहा था मार्केट में, मार्केट पावर के बारे में कि कुछ लोग एक मार्केट में कुछ लोगों के हाथ में ज्यादा पावर है, जिसको हम लोग नाम देते हैं मोनोपोली का, ठीक है जी। कुछ लोगों की गुंडागर्दी चल रही है, वो कहते हैं कि जी दूसरे लोग इस मार्केट में इस प्रोडक्ट को नहीं बनाएंगे, अगर हम बना रहे हैं, हम बेच रहे हैं तो हम ही करेंगे और कोई इस मार्केट में आ नहीं सकता। उसका इंपैक्ट क्या होता है फिर, डिमांड और सप्लाई इंबैलेंस होना शुरू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जो मोनोपोली में काम कर रहा है वो प्राइसेस अपने हिसाब से सेट करेगा, वो प्राइसेस हाई रखेगा, ठीक है। उसको पता है कंपटीशन में कोई नहीं है मेरे पास, तो अपने प्राइसेस जो मर्जी रखता रहे, ठीक है। तो क्या होगा, डिमांड गिरनी शुरू हो जाएगी, ठीक है ना। डिमांड क्या होगा, डिमांड नीचे आनी शुरू हो जाएगी उसकी।
दूसरी तरफ से देख लेते हैं। दूसरी तरफ से क्या है कि डिमांड है पांच हज़ार यूनिट की, लेकिन जो मोनोपोली में काम कर रहा है वो कहता है मेरी कैपेसिटी सिर्फ दो हज़ार यूनिट्स बनाने की है। डिमांड है पांच हज़ार यूनिट्स की और उसकी कैपेसिटी सिर्फ दो हज़ार यूनिट्स की बनाने की है, तो क्या डिमांड और सप्लाई मैच हो रही है? डिमांड है पांच हज़ार की, सप्लाई है दो हज़ार की, क्या वो आपस में मैच करेंगे? मार्केट फेलियर ही होगा ना। डिमांड कहीं ज्यादा, सप्लाई उतनी नहीं है, तो क्या सिचुएशन है? This is a market failure situation. ठीक है, तो ये हमने बात की थी मार्केट पावर के बारे में। अब हमारे पास जो अगला टॉपिक आ रहा है that is externalities. अब ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा टेढ़ा भी है, इतना सीधा नहीं है कि अगर हम लोग डायरेक्टली इसको इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल से पढ़ना स्टार्ट करें स्टार्ट करें सर ये सारा पैराग्राफ्स में दे रखा है, भर भर के इंस्टीट्यूट ने दे रखा है, negative production, positive production, negative consumption, positive consumption, sir भर भर के पैराग्राफ्स में दे रखा है इन्होंने। ठीक है, अब इसको पढ़ने बैठोगे तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आप लोग पागल हो जाओगे। ठीक है, आधे पागल तो वैसे ही इंस्टीट्यूट कर देता हम लोगों को, आधा पागल आप ये पैराग्राफ्स पढ़कर हो जाओगे। ठीक है, इसलिए हम लोग, मैं आप लोगों को बचा लूंगा पागल होने से। ठीक है, हम लोग यहां से इसको पढ़ेंगे नहीं, हम लोग पढ़ेंगे यहां से। ठीक है, ताकि जी हम लोग पागल ना हो सके और हम लोग अपनी पढ़ाई पे कॉन्सेंट्रेट कर सकते हैं। चलो अब पहले तो इसका कॉन्सेप्ट समझो, होता क्या एक्सटर्नैलिटीज में। हम लोग कहते हैं कि एक मार्केट है, मार्केट में कौन दो लोग हैं? मार्केट में दो लोग हैं, एक तो है प्रोड्यूसर और एक है कंज्यूमर। ठीक है, हम कहते हैं कि प्रोड्यूसर भी कोई ना कोई एक्शंस कर रहा है और कंज्यूमर भी कोई ना कोई एक्शन कर रहा है। एक्शन किस तरह का? प्रोड्यूसर गुड्स बना रहा है, गुड्स बेच रहा है। कंज्यूमर का एक्शन क्या है कि वो गुड्स को बाय कर रहा है, वो गुड्स को कंज्यूम कर रहा है, that is also action. तो हम कहते हैं कि कोई ना कोई एक्शन दोनों कर रहे हैं, प्रोड्यूसर भी कर रहा है और कंज्यूमर भी कर रहा है। ठीक है, जो सामने दिख रहे हैं, गुड्स बना रहा है प्रोड्यूसर, सामने दिख रहा है, गुड्स सेल कर रहा है, सामने दिख रहा है, कंज्यूमर उसको बाय कर रहा है, वो भी एट the सामने दिख रहा है हम लोगों को। लेकिन वो कहता है दोनों के, चाहे वो प्रोड्यूसर है चाहे वो कंज्यूमर है, दोनों के कुछ ऐसे हिडन एक्शंस भी हो सकते हैं, हिडन एक्शंस भी हो सकते हैं जिसका पॉजिटिव और नेगेटिव इंपैक्ट हो सकता है।
Negative impact on each other. मतलब क्या कि प्रोड्यूसर ने कोई ऐसा एक्शन किया जो आपको बिल्कुल सामने से नहीं दिख रहा, ठीक है, लेकिन उसका इंपैक्ट कंज्यूमर पर पड़ेगा, चाहे वो पॉजिटिव पड़े चाहे वो नेगेटिव पड़े। हम इसको हिडन क्यों बोलते हैं? हिडन वर्ड कहीं भी यूज नहीं किया गया, आप इंस्टीट्यूट का मॉड्यूल पढ़ोगे कहीं नहीं वर्ड यूज किया गया हिडन। मैंने इसको यूज क्यों किया? हिडन का मतलब है यहां पर, अगर यहां पर आप लोग मेरे से हिडन का मतलब समझो, हिडन का मतलब है कि जिसकी action which is not considered, impact of action ले लेते हैं, impact of action which is not considered while determining the price of product। तो ये हिडन एक्शन है। एक प्रोड्यूसर ने कोई ऐसा एक्शन लिया जिसका इंपैक्ट कंज्यूमर पर पड़ रहा है, चाहे वो पॉजिटिव है चाहे नेगेटिव है, लेकिन उसका जो भी इंपैक्ट है उस एक्शन का, उस हिडन एक्शन का, उस इंपैक्ट को प्रोड्यूसर अपनी जो प्रोडक्ट की प्राइस है वो डिटरमिन करने के टाइम पे कभी भी उसको कंसिडर नहीं करता। वो सिर्फ चीज हिडन रह जाती है, वो पीछे रह जाती है, सामने नहीं दिखता, तो हम लोग उसे प्राइस में इंक्लूड नहीं करते। अब प्रोड्यूसर का एक डायरेक्ट एक्शन समझो। प्रोड्यूसर गुड्स बना रहा है, गुड्स बनाने के लिए जितनी भी कॉस्ट होगी वो अपनी कॉस्ट में ऐड करता है कंज्यूमर से रिकवर करने के लिए, करता ना। हम लोग कॉस्ट अकाउंटिंग भी पढ़ रखे हैं हम लोग हम लोगों ने, direct material, direct labour, direct wages, cost sheet बनाते हैं ना उसकी। तो गुड्स को बनाने के लिए जितनी भी कॉस्ट है वो सारी की सारी कॉस्ट कंसीडर करता है और कंज्यूमर से रिकवर करता है, करते हैं हम लोग। लेकिन अगर किसी एक्शन की कॉस्ट तो है लेकिन वो कंज्यूमर से रिकवर नहीं की जा रही, ठीक है, क्यों? क्योंकि वो हमें पता ही नहीं है, वो कॉस्ट पीछे पड़ी है, वो एक्शन हिडन है। प्रोड्यूसर कहता है ये मेरे लिए मतलब का ही नहीं है, वो मेरे लिए कोई मायने नहीं रखता, मेरे लिए कोई कॉस्ट नहीं है इसकी, मेरे लिए कोई कॉस्ट नहीं है, ठीक है ना। वो कहता है वो तो पीछे है, मेरे लिए कोई कॉस्ट नहीं है, वो उसको कंसीडर ही नहीं करता। उसको हम लोग बोलते हैं एक्सटर्नैलिटीज। कोई एक्सटर्नल एक्शंस जो प्राइस में हम लोगों ने कंसीडर नहीं किए, प्राइस ऑफ the product में कंसीडर नहीं है, कोई ऐसे एक्शंस जिनका या तो प्रोड्यूसर पर या कंज्यूमर पर पॉजिटिव या नेगेटिव इंपैक्ट होगा, ठीक है, बट उसको प्राइस में हमने इंक्लूड नहीं किया, उसको हम लोग बोलते हैं एक्सटर्नैलिटीज। चलो पढ़ के देखते हैं एक बार concept. When the action of either consumer or producer result in cost or benefit that do not reflect as a part of market price. This is the main important point. Do not reflect as a part of market price. Such cost or benefits which are not recognized by and accounted for by the market price are called the externalities. कोई भी ऐसा एक्शन कंज्यूमर का या प्रोड्यूसर का, ठीक है, जिससे कि दूसरे इंसान को या तो पॉजिटिव इंपैक्ट होगा या नेगेटिव इंपैक्ट होगा। पॉजिटिव को हम लोगों ने बोला बेनिफिट्स और नेगेटिव इंपैक्ट को बोला कॉस्ट होगी, लेकिन वो बेनिफिट या कॉस्ट हम लोग मार्केट प्राइस में उसको कंसिडर नहीं करते, उसको हम लोग बोलते हैं एक्सटर्नैलिटीज। क्लियर है? An externality occurs when a consumption or production activity has an indirect effect on the other's consumption or production activities and as such are not reflected directly in the market price. जिसका कि indirect impact है दूसरे के ऊपर। अगर प्रोड्यूसर का कोई ऐसा एक्शन है तो उसका कंज्यूमर के ऊपर कोई ना कोई इनडायरेक्ट इंपैक्ट होगा जिसके जिस, जो मार्केट प्राइस में रिफ्लेक्ट नहीं हो पा रहा। ठीक है, चलो features. The originator of the externality imposes the cost or benefit on the other person who are not responsible for initiating the effect. Originator of externality मतलब किसका एक्शन था जिसका इंपैक्ट हो रहा है दूसरे के ऊपर। ओरिजिनेटर मींस जिसने वो एक्शन स्टार्ट किया, जिसने वो एक्सटर्नैलिटी स्टार्ट की, उसको हम लोग बोलते हैं originator of the externality. It imposes the cost or benefit on the other person. अगर प्रोड्यूसर ने कोई ऐसा एक्शन लिया उसका इंपैक्ट कंज्यूमर के ऊपर दिखेगा। ठीक है, तो ओरिजिनेटर कौन है? प्रोड्यूसर। अदर पर्सन कौन है? Consumer, who are not responsible for initiating the effect. क्या कंज्यूमर रिस्पॉन्सिबल है? नहीं, सिर्फ प्रोड्यूसर है। Right? It occurs outside the price mechanism, that is not through the operation of price system. It is initiated and experienced outside or external to the market. It is uninternalized or the cost benefit thereof is not borne or paid by the parties concerned. It is called the spillover effect, neighborhood effect, third party effect or the side effect. ठीक है, तो एक्सटर्नैलिटी ऐसी चीज है जो बाहर बाहर से एक्शन हो रहा है, जो हमें डायरेक्टली नहीं दिख रहा, एक हिडन एक्शन है जिसकी दूसरे इंसान के लिए कॉस्ट या बेनिफिट है, लेकिन हम उसको मार्केट प्राइस में आइडेंटिफाई नहीं करते, हम उसको मार्केट प्राइस में कंसीडर नहीं करते।
ठीक है, सिंपल एग्जांपल लेता हूं। एक फैक्ट्री है, अभी एग्जांपल वो आएगी भी, आगे भी आएगी। एक फैक्ट्री है जिसका सारा के सारा वेस्ट, फैक्ट्री ऑब्वियसली एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, जिसका वेस्ट जो है उस फैक्ट्री के पीछे एक नदी जा रही है, उस नदी में उसका वेस्ट, सारा के सारा वेस्ट उसका उस नदी में जाता है। ठीक है, और आसपास कुछ वहां पर गरीब लोग रह रहे हैं, उस नदी के आसपास घर बना रखे हैं लोगों ने छोटे छोटे, ठीक है, झुग्गियां बना रखी हैं, तो वो लोग उस नदी को यूज करते हैं अपने पर्सनल यूज के लिए। अब जब चाहे वो पानी पीने के लिए यूज करते हैं, चाहे नहाने के लिए यूज करते हैं, किसी भी चीज के लिए यूज कर रहे हैं, अब जब वो वेस्ट उस नदी में जा रहा है तो उसको पॉल्यूट कर रहा है। अब वही पॉल्यूटेड वाटर वो जो लोग हैं जो नदी के किनारे रह रहे हैं वो उसको पिएंगे भी, उसमें जाएंगे भी, उसमें नहाएंगे भी, तो क्या वो बीमार नहीं होंगे? बीमार होंगे ना, क्योंकि फैक्ट्री का जितना वेस्ट था वो उस नदी में चला गया और नदी के पानी को उसने पॉल्यूट किया, रिवर वाटर को उसने पॉल्यूट किया, और पॉल्यूशन से जो लोग साइड पे रह रहे थे वो बीमार होना शुरू हुए। अब देखो, समझने की कोशिश करो, अब इसमें एक्शन किसका है? एक्शन है प्रोड्यूसर का। प्रोड्यूसर का एक्शन क्या है कि उसकी जो वेस्ट है वो सारा रिवर वाटर में जा रही है, जा रही है या नहीं? ठीक है ना। अब क्या प्रोड्यूसर अपने प्रोडक्ट की प्राइस सेट करने टाइम क्या इस चीज को कंसीडर करता है कि जो उसके फैक्ट्री से वेस्ट पानी में जा रहा है और उस पानी को यूज करके जो लोग बीमार हो रहे हैं उनकी जो कॉस्ट है बीमार होने की, दवाई लेने की, क्या वो अपनी कॉस्ट में कंसीडर करता है प्रोड्यूसर? कभी भी नहीं करेगा। वो कहेगा मेरी वेस्ट तो जाती नहीं जी, वो बगल वाले की फैक्ट्री है, उसकी वेस्ट जा रही है, मेरी नहीं जाती वहां पे। ठीक है ना। अब इंपैक्ट किसके ऊपर है? इंपैक्ट है कंज्यूमर के ऊपर। ओरिजिनेटर कौन है? वो फैक्ट्री वाला जिसकी वेस्ट सारी की सारी रिवर में जा रही है, और इंपैक्ट किसके ऊपर है? Other person is the consumer. ठीक है, तो ये जो एक्शन है, जो नदी में पानी जा रहा है, जो वेस्ट जा रही है, उसके कारण जो लोग बीमार हो रहे हैं, बीमार होने के कारण उन्हें मेडिसिन लेनी पड़ती है, उसकी जो कॉस्ट है, इन चीजों को हम लोग बोलते हैं एक्सटर्नैलिटीज। क्या इसका मार्केट प्राइस पर कहीं पर भी जिक्र होता है मार्केट प्राइस सेट करने टाइम? बिल्कुल भी नहीं होता। ठीक है ना। इसको बोलते हैं स्पिल ओवर इफेक्ट, इसको बोलते हैं नेबरहुड इफेक्ट, इसको बोलते हैं थर्ड पार्टी इंपैक्ट, इसको बोलते हैं साइड इफेक्ट। ठीक है, समझ में आया एक्सटर्नैलिटीज का कॉन्सेप्ट कि एक्सटर्नैलिटीज क्या है हमारे पास?
चलो अब उसकी आती हैं टाइप्स हमारे पास। एक्सटर्नैलिटी कितनी टाइप्स की हो सकती हैं? वो कहता है एक तो यूनिलेटरल एंड रेसिप्रोकल एक्सटर्नैलिटीज हैं। इसमें क्या है, यूनिडायरेक्शनल में क्या है कि एक पार्टी दूसरे पार्टी के ऊपर इंपैक्ट कर रही है, लेकिन दूसरी पार्टी वापस उसका जवाब नहीं देती, वो चुपचाप बैठी रहती है, वो सह रही है उस चीज को। जैसे मैंने कहा फैक्ट्री का वेस्ट जा रहा है, ठीक है, और उसके आसपास जो झुग्गियों में लोग रह रहे हैं वो उस पानी को यूज कर रहे हैं, क्या वो उस फैक्ट्री के खिलाफ आवाज उठा सकते हैं? क्या उनमें इतना दम है, क्या उनमें इतनी शक्ति है, इतनी पावर है उनके पास कि वो उस फैक्ट्री वाले के अगेंस्ट आवाज उठाएं? नहीं उठाएंगे। तो क्या है, फैक्ट्री वाला करी जा रहा है, वेस्ट खराब करी जा रहा है, वो बीमार होते जा रहे हैं, वो मरते जा रहे हैं, वो दवाइयां खाते जा रहे हैं, ठीक है। This is called unidirectional externalities. It occurs when the originator imposes cost or benefit on another and there is no externality imposed by the recipient back to the originator. वो कहता है ओरिजिनेटर कर रहा है एक्सटर्नैलिटी, लेकिन जो रेसिपिएंट है वो चुप करके बैठा है, वो वापस उसके ऊपर रिटेलिएट नहीं कर सकता, उसमें इतना दम नहीं है, उसके पास इतनी पावर नहीं है कि वो उसको वापस फेस कर सके, ठीक है ना, कि उससे वो लड़ाई कर सके किसी भी तरह से, वो नहीं करता इस चक्कर में। एग्जाम्पल, उसने कहा students who make noise and disturb a class impose the negative externality on the teacher. अब देखो, अगर एक स्कूल की बात करते हैं या हमारे को, कोई लेक्चर्स ले लो, कोई हमारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स ले लो, जहां पर स्टूडेंट्स हैं और एक टीचर है। अब स्टूडेंट्स ने बहुत शोर मचा रखा है, ठीक है। अब होगा क्या, एक चीज समझने की कोशिश करना, क्या स्टूडेंट्स के शोर मचाने से स्टूडेंट्स की फीस पर कोई इंपैक्ट पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। ऑब्वियसली टीचर स्टूडेंट शोर मचाए ना मचाए, टीचर ने तो फीस उतनी लेनी है ना, ठीक है। तो ये क्या है, स्टूडेंट्स का शोर मचाना is a externality. Clear हो गया? जब ये एक्सटर्नैलिटी है, उसने कहा students make noise and disturb a class, impose the negative externality on the teacher, but the teacher और the school has not imposed any externality on such student. But teacher और स्कूल ने कुछ नहीं किया, कोई एक्शन नहीं लिया ऐसे स्टूडेंट्स के अगेंस्ट, वो चुप बैठे हैं, वो कहते हैं कोई बात नहीं, बच्चे हैं, करने दो, ठीक है ना। तो उन्होंने इसके अगेंस्ट कोई एक्शन नहीं लिया, तो इसको बोलते हैं यूनिडायरेक्शनल एक्सटर्नैलिटी। क्लियर? कोई डाउट किसी तरह से?
ठीक है जी। फिर आया रेसिप्रोकल एक्सटर्नैलिटीज। रेसिप्रोकल में क्या है, वो कहता है कि अगर ओरिजिनेटर ने गलती की, रेसिपिएंट के ऊपर कोई ऐसी एक्सटर्नैलिटी डाली, तो रेसिपिएंट चुप बैठने वाला नहीं है। अब एक फैक्ट्री थी जिसका वेस्ट जाता था रिवर में और जो लोग उसके आसपास लोग थे वो बीमार होने लगे, तो लोगों ने उठाकर उस फैक्ट्री के अगेंस्ट कंप्लेंट कर दी और वो फैक्ट्री बंद करवा के ही उन्होंने सांस लिया। ठीक है, तो एग्जाम्पल क्या है, same case as above with the teacher और school cautions the student by appropriate means. बड़ा एक सिंपल और एग्जाम्पल लेता हूं। अभी अभी रिसेंटली ICAI के अगेंस्ट हम लोगों ने प्रोटेस्ट किया, कुछ फैकल्टीज थी, कुछ स्टूडेंट्स थे, तो प्रोटेस्ट हुआ ICAI के अगेंस्ट। अब एक चीज बताओ कि क्या इस प्रोटेस्ट से इंस्टीट्यूट की फीस पर कोई फर्क पड़े, पड़ेगा? इंस्टीट्यूट बच्चों की फीस कम कर देगा या बढ़ा देगा गुस्से में आके? नहीं ना, नहीं करेगा। ठीक है, ना ही वो किसी मेंबर की मेंबरशिप कैंसिल करेगा, उनको मेंबर्स भी प्यारे हैं इंस्टीट्यूट को। ठीक है, ना किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट को इससे कोई फर्क पड़ेगा, उसकी फीस पे कोई फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा ना। बट ये है तो एक्सटर्नैलिटी, और ये क्या है, this is a unidirectional externality. सिर्फ और सिर्फ जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो उन्होंने पूरा जोर लगा रखा है इंस्टीट्यूट के अगेंस्ट की अमेंडमेंट लेके आओ। This is a unidirectional externality. Reciprocal क्या है? रेसिप्रोकल ये है कि लोगों ने प्रोटेस्ट किया, हमारी फैकल्टीज ने प्रोटेस्ट किया, स्टूडेंट्स ने प्रोटेस्ट किया, इंस्टीट्यूट ने उसका वापस में जवाब दे दिया। वो कहते हैं कि जितने भी स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो नवंबर नाइनटीन अटेम्प्ट में नहीं बैठ पाएंगे, ठीक है, और जितने भी मेंबर्स कर रहे हैं उनको हम लोग देख लेंगे। क्या उससे कोई फर्क पड़ेगा किसी की फीस पे? इंस्टीट्यूट की फीस कम या ज्यादा हो जाएगी? नहीं हो जाएगी। But this is the reciprocal externality. उन्होंने रेसिप्रोकेट किया उस चीज को, वो कहते हैं हम चुप बैठने वाले नहीं हैं। क्लियर हो गया? तो this is just an example, कोई इसको सीरियसली मत ले जाना अब उसके अगेंस्ट की प्रोटेस्ट के अगेंस्ट है या कुछ भी है, ठीक है। तो एग्जाम्पल दिया कि किस तरह से यूनिडायरेक्शनल और रेसिप्रोकल एक्सटर्नैलिटीज काम कर रही हैं। उसके बाद उसके बाद हमारे पास आता है पॉजिटिव एंड नेगेटिव एक्सटर्नैलिटीज। वो कहता है अब इंपैक्ट पॉजिटिव भी हो सकता है और इंपैक्ट नेगेटिव भी हो सकता है, जरूरी नहीं है कि नेगेटिव ही होगा। हमने जो एग्जांपल लिया है उसमें नेगेटिव इंपैक्ट है, लेकिन वो कहता है कि जरूरी नहीं है कि सिर्फ नेगेटिव इंपैक्ट ही होगा, वो कहता है पॉजिटिव इंपैक्ट भी हो सकता है, ठीक है। तो कहता है हम इसको स्टडी करेंगे। वो कहता है पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटीज क्या है और नेगेटिव एक्सटर्नैलिटीज क्या है। Positive externalities occur when the action of one party confers benefits to the other party.
ठीक। और नेगेटिव कब होती है? When the action of one party imposes cost on the other party. दूसरी पार्टी को उसका नुकसान हो तो नेगेटिव बोलते हैं, अगर उसका फायदा हो तो उसे बेनिफिट बोलते हैं हम लोग, ठीक है। अब पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटीज को उसने दो पार्ट्स में डिवाइड किया। उसने कहा positive production externality and positive consumption externality. वो कहता है पॉजिटिव जो है वो प्रोडक्शन में भी हो सकती है, वो कंजम्पशन में भी हो सकती है। ऐसी नेगेटिव जो एक्सटर्नैलिटी है वो प्रोडक्शन से रिलेटेड भी हो सकती है और कंजम्पशन से रिलेटेड भी हो सकती है। अब इसका मतलब क्या है कि प्रोडक्शन में ओरिजिनेट होना, this is originate, कि स्टार्ट कहां से हो रही है एक्सटर्नैलिटी, प्रोडक्शन से हो रही है। यहां पे हम लोग बोलते हैं स्टार्ट कहां से हो रही है, कंजम्पशन से हो रही है। तो ओरिजिनेट कहां से हो रही है, वो कहता है प्रोडक्शन से भी हो सकती है और कंजम्पशन से भी हो सकती है, ठीक है। तो ओरिजिनेट की बात करते हैं हम लोग, ऐसी कंजम्पशन में भी हम लोग ओरिजिनेट की बात करते हैं। क्लियर है? अब अब इसको ध्यान से समझते हैं। इसको हम लोग, इसको मैं बाद में आता हूं इसके ऊपर, ठीक है। ये क्या दिया हुआ है सर, ये मैं बाद में समझाता हूं अभी साथ साथ। अब इसी का पहला पार्ट हम लोग पढ़ते हैं, A point, positive positive production externality, ठीक। पीपीई का मतलब है पॉजिटिव प्रोडक्शन एक्सटर्नैलिटी, ठीक। ए पार्ट ए पार्ट यहां से भी क्लियर हो जाएगा। These are initiated in production. Originate कहां पे हो रही हैं? ओरिजिनेट हो रही हैं प्रोडक्शन से, ठीक। एंड रिसीव्ड इन, अब रिसीव कहां पर हो रही हैं? अभी तो हमने कहा था एक जगह पर होंगी, दूसरे के ऊपर इंपैक्ट आएगा। वही चीज ओरिजिनेट मतलब स्टार्ट, इनिशिएट मतलब ओरिजिनेट कहां से हुई? प्रोडक्शन से स्टार्ट हुई। जो वेस्ट जा रही थी रिवर में वो स्टार्ट कहां से हो रही थी? प्रोडक्शन से ही हो रही थी ना। प्रोडक्शन अगर नहीं होगी तो वो वेस्ट जाएगी नहीं। तो ओरिजिनेट कहां से हुई? प्रोडक्शन से। हमने कहा प्रोडक्शन से इनिशिएट हो रही है। और रिसीव कहां पे हो रही है? प्रोडक्शन में ही रिसीव हो रही है या कंजम्पशन में रिसीव हो रही है। उसका फायदा कहां पे हो रहा है? उसका फायदा with in the production line ही उसका फायदा हो रहा है, या बाहर जो कंज्यूमर बैठा है हमारा उसको फायदा होगा। दोनों चीजें हो सकती हैं। कैसे? The firm train its employees. Example देखो इसका, प्रोडक्शन में शुरू भी प्रोडक्शन हुई, खत्म भी प्रोडक्शन में ही हो रही है। The firm trains its employees for increasing their skills and generates positive benefits for other firms when they hire such workers as they change their jobs. वो कहता है एक फर्म है ए जिसने अपने एम्प्लॉइज को बहुत ट्रेन किया, ठीक है, उनकी स्किल्स इंप्रूव होने के लिए, ठीक। इनिशिएट कहाँ हुआ एक्शन? प्रोडक्शन में। देखो इससे प्रोडक्ट की प्राइस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये फर्म किस लिए कर रही है? वो अपने बेनिफिट के लिए कर रही है, ठीक है ना। और जब वो एम्प्लॉइज ए फर्म को छोड़कर बी में जाएंगे तो उसका फायदा किसको मिलेगा? बी को मिलेगा या नहीं मिलेगा उसका फायदा? बी को उसका पूरा पूरा फायदा मिलेगा उस चीज का, ठीक है ना। तो क्या हुआ, प्रोडक्शन में ही स्टार्ट हुई थी एक एक्टिविटी। एक्टिविटी क्या थी? Training of employees. वो एक एक्सटर्नैलिटी थी, उसका डायरेक्टली प्रोडक्शन से लेना देना नहीं था, उसका प्राइस पे इंपैक्ट नहीं था। और वो खत्म कहां पे हुई, वो रिसीव कहां पे हुई? रिसीव भी प्रोडक्शन में ही हो गई। क्लियर? प्रोडक्शन में कैसे हो गई कि स्किल्स इंक्रीज हो गई, एक तो ये हो गया। दूसरा, जब वो एम्प्लॉय एक फर्म छोड़ के दूसरी फर्म में गया तो दूसरी फर्म में प्रोडक्शन एक्टिविटी पे उसको बेनिफिट मिला उस चीज का। तो प्रोडक्शन से स्टार्ट हुई और प्रोडक्शन पे ही खत्म हो गई। This is a positive production externality. अब आता है दूसरी तरफ कि स्टार्ट तो प्रोडक्शन से हुई लेकिन खत्म कहां पे हुई? कंजम्पशन पे जाके, ठीक है। उसका बेनिफिट किसको मिला? कंज्यूमर को मिला, ना कि किसी भी प्रोडक्शन एक्टिविटी को उसका बेनिफिट मिला। दो चीजें हैं, एक तो ओरिजिनेट कहां से हो रही है, स्टार्ट कहां से हो रही है एक्टिविटी, और दूसरा उस एक्टिविटी, उस एक्सटर्नैलिटी का बेनिफिट किसको मिलेगा? क्या प्रोडक्शन एक्टिविटी को ही उसका बेनिफिट मिलेगा या जो कंज्यूमर है, जो कंज्यूम करेगा उसको बेनिफिट मिलेगा? ठीक है, दो चीजें देखनी है बस। अब कंजम्पशन की क्या है? An individual raises the garden in his land and the persons walking by enjoy the garden. Initiate कहां हुई कि जिस पर्सन ने गार्डन बनाया था, प्रोडक्शन, प्रोडक्शन की है ना, गार्डन को बनाना भी तो एक प्रोडक्शन एक्टिविटी है, लेकिन उसका बेनिफिट कौन उठा रहा है? क्या वो गार्डन वाला ही उसका बेनिफिट उठा रहा है या कोई और गार्डन वाला उसका बेनिफिट उठा रहा हो? नहीं ना। तो उसका बेनिफिट कौन उठा रहा है? जो लोग उस गार्डन के आसपास से निकल रहे हैं वो उसको एंजॉय कर रहे हैं उस चीज को, ठीक है, उनको फ्रेश एयर मिल रही है, वो एंजॉय कर रहे हैं। तो बेनिफिट कौन उठा रहा है? जो कंज्यूमर है, जो कंजम्पशन कर रहा है उसकी, उस फ्रेश एयर की, उस एंजॉयमेंट की, वो उसका बेनिफिट उठा रहा है। जिसने गार्डन बनाया वो प्रोड्यूसर है। एक्टिविटी कहां से स्टार्ट हुई? गार्डन बनाने से, क्योंकि गार्डन नहीं होगा तो एंजॉयमेंट नहीं होगी, तो गार्डन बनाना भी एक प्रोडक्शन एक्टिविटी है। तो स्टार्ट कहां से हुआ? प्रोडक्शन से, गार्डन को बनाने से। अब इसका बेनिफिट कौन उठा रहा है? क्या वो गार्डन वाला कोई बेनिफिट उठा रहा है? नहीं। क्या कोई उसका और जो कॉम्पिटिटर है, कोई और गार्डन है आसपास, क्या उसको बेनिफिट मिल रहा है इस गार्डन का? नहीं। बेनिफिट किसको मिल रहा है? जो पासर्स बाय हैं, जो एंजॉय कर रहे हैं।
समझ में आ गया? ओरिजिनेट हुआ प्रोडक्शन से, खत्म कहां पे होगा? प्रोडक्शन में ही खत्म होगा या कंजम्पशन में खत्म होगा, वो डिपेंड करता है। ठीक है, अब अब इससे रिलेटेड उसने एक लाइन कही, क्या उसने कहा? Social cost is less than the private cost. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि हम लोग जिस चीज को बनाने में कॉस्ट लगा रहे हैं that is the private cost. एक फर्म ने ट्रेनिंग के लिए एम्प्लॉयज के ऊपर पैसा खर्चा किया, ठीक है, वो क्या है? वो प्राइवेट कॉस्ट है उस फर्म की। लेकिन जब वो जो एम्प्लॉय था वो दूसरी फर्म में जाकर उसको दूसरी फर्म को फायदा दे देता है, ठीक है ना। अब सपोज इसके ऊपर हमने एक लाख रुपया खर्चा किया था, ठीक है, लेकिन उसकी सोसाइटी की जो कॉस्ट है वो उतनी ज्यादा नहीं है, मेरी एक लाख रुपया ज्यादा है, उसका जो बेनिफिट है दूसरी जगह पर जाकर अगर सोसाइटी ने कॉस्ट करनी है उसको जरूरत नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि वो एम्प्लॉय पहले से ट्रेंड है। क्या सोसाइटी को, क्या दूसरी फर्म में जब वो एम्प्लॉय चला गया, क्या दूसरी फर्म को भी फिर से उतना पैसा खर्चा करना पड़ेगा? नहीं। क्यों? क्योंकि मैंने खर्चा कर दिया उसके ऊपर एक लाख रुपए, दूसरी फर्म को तो बेनिफिट रहेगा। तो दूसरी फर्म क्या है? That is the social cost. Social cost is less than the private cost. ठीक है, कंजम्पशन में आ जाते हैं। अब कॉस्ट कौन कर रहा है? जिसने गार्डन बनाया उसकी तो कॉस्ट लगी ना गार्डन बनाने में, बिल्कुल लगी, that is the private cost. लेकिन जो इंसान वहां से निकलते हुए उसको एंजॉय कर रहा है, क्या वो उसके पैसे दे रहा है कोई? क्या वो उसके पैसे दे रहा है? क्या सोसाइटी के लिए कोई कॉस्ट है? नहीं है सर, वो तो फ्री में एंजॉय करते जा रहे हैं। तो social cost is less than the private cost. Clear हो गया? ठीक है, तो ये क्या था हमारे पास? पॉजिटिव प्रोडक्शन एक्सटर्नैलिटी। ठीक है, अब हमारे पास आया इसका दूसरा part, that is the positive consumption externality. Production externality में क्या था? इनिशिएट कहां से हो रहा था? प्रोडक्शन से। अब क्या होगा? Initiated in consumption and may be received in production और कंजम्पशन इटसेल्फ। ओरिजिनेट कहां से हो रहा है? कंज्यूमर से, कंजम्पशन से ओरिजिनेट हो रहा है। और खत्म कहां पे होगा? खत्म होगा या तो प्रोडक्शन में खत्म होगा, ठीक है, या फिर अपने ही उसी कंजम्पशन में खत्म हो जाएगा। ठीक, प्रोडक्शन में कैसे खत्म होगा? वो कहते हैं कंपनी थी, ठीक है, कंपनी ने क्या किया, एक हेल्थ हेल्थ क्लब बना दिया। Usage of services of a health club by the employees of a firm creates external benefit. अब मुझे एक बात बताओ, अगर कोई कंपनी अपने एम्प्लॉयज को हेल्थ क्लब की सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, ठीक है, क्या वो उसकी कॉस्ट अपने प्रोडक्ट्स में ऐड करती है? नहीं करती। ठीक है, वो एक एक्स्ट्रा सर्विसेज है जो वो दे रही है। ठीक, तो वो कहता है यूजेज ऑफ सर्विसेज। अब जो एम्प्लॉयज हैं वो हेल्थ क्लब को यूज भी करेंगे, यूज करेंगे तो फिट रहेंगे, फिट रहेंगे तो बीमारियां दूर रहेंगी, बीमारियां दूर रहेंगी तो उनकी काम में एफिशिएंसी ज्यादा रहेगी। समझ में आ रहा है लिंकेज पूरी? उसने कहा तो स्टार्ट कहां से हुआ था? कंजम्पशन से, कि वो हेल्थ क्लब की सर्विसेज को कंज्यूम करेंगे। खत्म कहां पे हो रहा है? प्रोडक्शन पे। क्यों? हेल्थ क्लब की सर्विसेज को कंज्यूम करके उसका बेनिफिट उनको मिलेगा in the form of increased efficiency and productivity in the production process. तो स्टार्ट कहां हुआ? कंजम्पशन से हुआ ना, खत्म कहां पे हुआ? प्रोडक्शन पे हुआ। ठीक है, कंजम्पशन से स्टार्ट किया कि जब कंज्यूम करेगा, हेल्थ क्लब की सर्विसेज क्या है, अगर कोई प्रोवाइड कर रहा है तो it is a externality, externality है तो वो कंज्यूम करेगा उसकी सर्विसेज को। कंजम्पशन से स्टार्ट हुआ, खत्म कहां पे हो रहा है? प्रोडक्शन में। ठीक है, उसके बाद अगला पार्ट आता है कि कंजम्पशन से ही स्टार्ट हुआ और कंजम्पशन पे ही खत्म हो गया। क्या? People get immunized against contagious diseases, this is dangerous diseases. ठीक है जी। Confer a social benefit to the others also by preventing others from getting affected. क्या मतलब है सर इसका? क्या मतलब है इसका? आपने डेंगू फीवर सुना है? बिल्कुल सुना है जी। अब डेंगू फीवर जब होता है हम लोग क्या करते हैं, फटाफट से कोई मेडिसिन लेते हैं, ठीक है, चलो लोगों ने बड़े देसी इलाज भी बना रखे हैं उसके। हम लोग क्या करते हैं, मेडिसिन लेते हैं, कई बार हॉस्पिटलाइज्ड भी होना पड़ता है, इंजेक्शन भी लगते हैं, ठीक है, होता है ना, यही होता है ना। अब मैंने क्या किया, जब मुझे पता है कि डेंगू का सीजन आने वाला है, मैंने उसकी मेडिसिन, उसकी प्रिवेंटिव डोज पहले ही स्टार्ट कर ली ताकि मुझे बीमारी ना हो। ठीक है, तो मैं जब मैंने मेडिसिन स्टार्ट की, मैं कौन हूं? मैं कंज्यूमर हूं। क्या मेरे मेडिसिन को पहले स्टार्ट करने से या बाद में स्टार्ट करने से क्या जो कंपनी मेडिसिन बना रही है उसकी कॉस्ट पे कोई फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा ना। ठीक, मैंने क्या किया, मैंने मेडिसिन को स्टार्ट कर लिया। This is one action that is a externality. मैं कंज्यूमर हूं, मैंने मेडिसिन को स्टार्ट कर लिया। मैंने क्यों किया? मैंने कहा अगर मैं बीमार हो गया तो हो सकता है कि मेरे घर में और भी कोई बीमार हो जाए, ठीक है, हो सकता है और किसी के बीमार होने से कोई तीसरा बंदा भी बीमार हो जाए। मैंने कहा मुझे सबको बचाना है, अगर मैंने मेडिसिन ले ली तो आगे कोई भी बीमार नहीं होगा।
ठीक है, आगे कोई भी बीमार नहीं होगा। तो जिसका मैं सोच रहा हूं कि दूसरा इंसान भी बीमार नहीं होना चाहिए, तीसरा इंसान भी बीमार नहीं होना चाहिए, तो वो क्या है? वो भी तो कंज्यूमर ही है, वो भी तो कंज्यूमर है ना। तो कंजम्पशन पे ही स्टार्ट हो रहा है और कंजम्पशन पे ही खत्म हो रहा है। मैंने पहले ही दवाई ले ली ताकि मैं ना बीमार हो पाऊं और मेरे साथ साथ जो साथ में रहने वाले लोग हैं वो भी बीमार ना हो। अगर वो बीमार हो गए तो उसकी भी कॉस्ट आएगी, तो मैंने कहा मुझे वो भी सेव करनी है। This is a positive consumption externality. मैं उनको एक बेनिफिट दे रहा हूं कि मैं बीमार नहीं होऊंगा तो आप भी बीमार नहीं हो पाओगे, आपके भी पैसे बचेंगे हॉस्पिटल जाने के, हॉस्पिटल में एडमिट होने के, मेडिसिन खाने के। क्लियर? तो कंज्यूमर से स्टार्ट होकर कंज्यूमर पे ही खत्म हो गया वो तो, ठीक है ना। इसमें प्रोडक्शन का तो कुछ पार्ट आया ही नहीं, कोई एफिशिएंसी से रिलेटेड नहीं आया, कुछ प्रोडक्टिविटी से रिलेटेड नहीं आया। कंज्यूमर से स्टार्ट हुआ, कंज्यूमर पर ही खत्म हो गया। कंजम्पशन से स्टार्ट हुआ, कंजम्पशन पर ही खत्म हो गया। People get immunized against the contagious diseases confer a social benefit to others also by preventing others from getting infected. तो हम एक तरह से खुद मेडिसिन लेकर दूसरे लोगों की भलाई कर रहे हैं कि वो भी बीमार ना हो, वो भी हॉस्पिटल में एडमिट ना हो, तो एक बेनिफिट हम लोग दे रहे हैं उनको। ठीक, कंजम्पशन से स्टार्ट हुआ, बेनिफिट भी किसको गया? कंजम्पशन को ही गया। क्लियर है? तो जो हमारी पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटीज थी ये क्लियर है। दो तरह की हो सकती हैं कि स्टार्ट प्रोडक्शन से हुई या स्टार्ट कंजम्पशन से हुई। प्रोडक्शन से स्टार्ट हुई तो एंड कहां पर हो रही है, प्रोडक्शन में हो रही है या कंजम्पशन में हो रही है। और अगर कंजम्पशन से स्टार्ट हो रही है तो एंड कहां पर हो रही है, प्रोडक्शन में या कंजम्पशन में ही। तो ये एग्जाम्पल्स याद रखना, अगर ये एग्जाम्पल्स याद रखोगे तो समझ में आ जाएगा। अब अब उसने पॉजिटिव कंजम्पशन के बारे में उसने एक चीज ये लाइन कही, उसने कहा social benefit is more than the private benefit. कैसे? वो कहता है जब मैं दवाई खा रहा हूं डेंगू की तो मैंने तो सौ रुपए की दवाई खाई, लेकिन ये सौ रुपए की दवाई खाने से क्या हुआ, चार लोग बीमार होने से बच गए, जिसका खर्चा हो सकता है चार लाख हो जाता। तो मैंने सोसाइटी को बेनिफिट दिया चार लाख का, और मेरा प्राइवेट बेनिफिट तो कुछ भी नहीं था, सिर्फ सौ रुपए का खर्चा हुआ। मेरे प्राइवेट बेनिफिट से ज्यादा मेरा सोसाइटी का बेनिफिट ज्यादा हुआ। चार लोग बचे, मेरा बेनिफिट क्या था, मैं तो खुद को एक, मैं वन पर्सन हूं, मैं अपने आप को सेव कर रहा था, ठीक है ना, कि मैं बीमार ना हो पाऊं। लेकिन सोसाइटी के मैंने दस लोगों को, चार लोगों को, दस लोगों को बचा लिया बीमार होने से। तो सोसाइटी का बेनिफिट जो है वो प्राइवेट बेनिफिट से ज्यादा होता है in case of positive consumption externality. ठीक है, पॉजिटिव प्रोडक्शन एक्सटर्नैलिटी में कॉस्ट की बात करते हैं। देखो जब भी प्रोडक्शन की बात करते हैं हम लोग, तो हम लोग एक बिजनेसमैन के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहे हैं, ठीक, बिजनेसमैन को कंसर्न किस चीज से होता है? उसको कॉस्ट से बहुत मतलब होता है, ठीक है ना। तो वहां पर हम लोग बात करेंगे कॉस्ट की। जब हम लोग कंजम्पशन एक कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं, तब कंज्यूमर क्या सोचता है कि मेरा बेनिफिट कितना होगा उस चीज से, तब हम लोग बेनिफिट के व्यू पॉइंट से बात करेंगे। ठीक, तो याद रखने के लिए प्रोडक्शन को कॉस्ट से लिंक करना है और कंजम्पशन को किससे लिंक करना है? बेनिफिट से लिंक करना है। ठीक हो गया, क्लियर है? तो हमने अभी तक जो बात की है, हमने अभी बात की है सिर्फ पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी की, ये पार्ट हमारा कवर हो गया इतना। अब नेक्स्ट लेक्चर में इसको कंटिन्यू करेंगे, नहीं तो बहुत बोरिंग हो जाएगा आप लोगों के लिए। सिर्फ इतना पार्ट पहले एक्सटर्नैलिटीज का पूरा दिमाग में बिठा लो अच्छे से, ठीक है, क्योंकि इतना पार्ट भी नहीं बैठा तो नेगेटिव थोड़ा मुश्किल हो जाएगा समझना। तो पहले इतना पार्ट ही अच्छे से सुन लो, समझ लो, कवर कर लो, उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसको फिनिश ऑफ करेंगे जो एक्सटर्नैलिटीज का टॉपिक है। नेगेटिव एक्सटर्नैलिटीज है हमारे पास, फिर प्राइवेट एंड सोशल कॉस्ट है, और ये वाला जो पार्ट है ये समझने वाला पार्ट है बहुत जरूरी, ठीक, और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एक्सटर्नैलिटीज का। तो पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटीज मैंने कवर कर दिया, नेगेटिव हम हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे एक्सटर्नैलिटीज के साथ ही। Next lecture we are going to continue with externalities, right? So if you have any queries, you can send me an email at k s j teaching at the rate gmail dot com, or you can connect with me through Telegram group also, that is K S J Teaching C A Inter. And you can visit the website for the various notes and questions on cost accounting, financial management, w w w dot k s j teaching dot org. These are the other courses that we have completed on the YouTube. The notes are available, no questions are available on the website w w w dot k s j teaching dot org, right? So that's all for this lecture, friends. Thank you so much.